Hello Gemini, अभी हम देखेंगे कि जो मार्च मंथ बचा हुआ है उसकी क्या रीडिंग है आपके लिए, ठीक। उसमें आपकी क्या एनर्जी है Gemini और आपके पर्सन की क्या एनर्जी है। ये भी बहुत ही ज़्यादा रिक्वेस्टेड वीडियो है, काफ़ी रिक्वेस्ट किया गया है इसलिए मैं बना रही हूँ, ठीक है। चलिए देखते हैं, Gemini के कार्ड निकालते हैं पहले। Gemini के कार्ड निकालते हैं पहले। अभी हम कार्ड निकालेंगे आपके पार्टनर के, आपके पर्सन के कार्ड निकालते हैं Gemini, आपके पार्टनर के कार्ड निकालते हैं। बॉटम ऑफ the deck है थ्री ऑफ वैंड्स। देखिए आपके पर्सन के साइन बताना चाहूँ तो पाइसेस, कैंसर, स्कॉर्पियो मुझे बहुत स्ट्रॉन्ग साइन दिखाई दे रहा है, या फिर एरीज, लियो, सैजिटेरियस या Gemini, लिब्रा, एक्वेरियस भी हो सकते हैं, ठीक है। तो मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि Gemini आप दुविधा में हैं, बहुत ज्यादा दुविधा में हैं कि मुझे करना क्या चाहिए, हद से ज्यादा दुविधा में है, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि आपको समझ नहीं आ रहा है कि मुझे क्या एक्शन लेना है, क्या नहीं लेना है, क्योंकि आप बहुत पेन में हैं, आप बहुत ज़्यादा क्राइसिस से गुजर रहे हैं, फाइनेंशियली क्राइसिस आपकी लाइफ में मुझे दिखाई दे रहे हैं। मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ कि आपने बहुत खुशियाँ मांगी हैं, यूनिवर्स से काफ़ी मैनिफेस्ट किया है। हो सकता है कि आप जो है जो खुशी मांग रहे थे उसकी शुरुआत भी हो, लेकिन आप उस पर एक्शन नहीं ले पा रहे हैं। आपके सामने दो रास्ते हैं, आपको समझ नहीं आ रहा है कि मुझे किस रास्ते पर आगे बढ़ना चाहिए, या फिर समझ आ रहा है तो आप उसको कर नहीं पा रहे हैं। यहाँ पर दोनों ही सिचुएशन मुझे नजर आ रही है। अगर आप उस रास्ते पर बढ़ते हैं जिस रास्ते पर आपके सपने पूरे होते हैं, एक रास्ते को पकड़कर आगे बढ़ जाते हैं तो आपको सक्सेस मिलती भी मुझे नजर आ रही है। मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि सूर्योदय आपकी लाइफ में होगा। सन की एनर्जी मुझे बहुत स्ट्रांग दिखाई दे रही है। आप अपनी लाइफ में जो भी सपने आपने बुने थे वो सपने आपके पूरे होते हुए मुझे नजर आ रहे हैं, ऐसा मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ। मैं यहाँ पर यह भी देख पा रही हूँ कि आपको थोड़ा सा एंजॉय करना चाहिए, थोड़ा अपने लिए टाइम निकालना चाहिए, मी टाइम आपके पास होना चाहिए जिससे आप अपने आप को खुश रख सकें। मुझे यहाँ पर Gemini आपकी लाइफ में ये भी नजर आ रहा है कि फाइनेंशियली क्राइसिस आपने पास्ट में बहुत देखा है और अभी भी शायद आपकी लाइफ में यही चल रहा है, लेकिन आप जो है ऐसा लग रहा है कि मेरी आंखों पर पट्टी बंध गई है, मुझे तो समझ नहीं आ रहा है कि मुझे करना क्या है। आप असमंजस की स्थिति में मुझे नजर आ रही हैं, ऐसा मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ। आप उस असमंजस की स्थिति से कैसे बाहर निकले वो आप खुद डिसीजन लेंगे, क्योंकि अगर आपने सही डिसीजन ले लिया तो आप आगे बढ़ जाएंगे और शायद इसका आपको पता भी हो कि मुझे किस दिशा में आगे बढ़ना है। यहाँ पर मैं ये भी देख पा रही हूँ गाइस कि आप जानते हुए भी शायद अनजान बने हुए हैं। आपको ऑलरेडी पता है कि मुझे किस बात पर आगे बढ़ना है, फिर भी शायद आप डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, ऐसा मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ। दोहराई पर खड़े हैं, आपको लगता है कि अब कुछ नहीं होने वाला है। शायद आपने पहले कोई एक्शन लिया होगा और उस टाइम आपको सक्सेस नहीं मिली, शायद अभी आपको उसमें ही सक्सेस मिले। एक नए सिरे से, एक नए तरीके से आप अगर उसको शुरू करते हैं तो आपको सक्सेस जरूर मिलेगी। हो सकता है कि जिस मेथड को आप इस्तेमाल कर रहे हो उस मेथड से आपको सक्सेस ना मिले और अभी शायद जो है जिस मेथड को, नए मेथड को आप अप्लाई करके देखें तो आपको सक्सेस मिले। आप अपने कंपटीटर्स को देखिए कि वो किस तरह से आगे बढ़ रहे हैं, उसी दिशा में आपको आगे बढ़ने की जरूरत है। यहाँ पर मैं देख पा रही हूँ कि Gemini, अगर आप राइट डिसीजन लेते हैं तो आपको सक्सेस मुझे मिलती हुई नजर आ रही है। तो यहाँ पर मुझे आपकी टेंशन इसी बात की नजर आ रही है कि आप सिर्फ अपने फाइनेंस को लेकर के ही ज्यादा टेंशन में हैं। और दूसरी बात, यहाँ पर फैमिली की तरफ आप कम आ, वो सोच रहे हैं, क्योंकि आपने फैमिली को तो आप हैंडल कर रहे हैं, ठीक है, तो आपको लाइफ में दिक्कत फाइनेंस की है। यहाँ पर ऐसा मुझे दिखाई दे रहा है कि आप फैमिली को तो हैंडल कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन आपके पार्टनर की स्थिति मुझे ठीक नजर नहीं आ रही है। आपके पार्टनर ना तो अपनी फैमिली को ठीक से हैंडल कर पा रहे हैं और ना कुछ और, ठीक है। यहाँ पर अगर मैं आपके पर्सन की एनर्जी देखूं तो मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन अपने इमोशंस को दिखाते नहीं है, अपने अंदर रखते हैं, अपने प्यार को भी अपने अंदर रखते हैं, अपना जो है कोई भी एक्शन ले, लेते नहीं है उसके ऊपर, ठीक है, अपने इमोशंस आपको दिखाते नहीं है, प्यार बहुत करते हैं। किंग की एनर्जी में है, डिवाइन लव है आप लोगों का, आप लोग हो सकता है ट्विन फ्लेम जर्नी पर हो कुछ लोग, ठीक है, और कुछ लोग सोलमेट हैं। तो मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि डिवाइन लव है, एटर्नल प्यार है आपका, ठीक है, और जो हमेशा है आप लोगों के दिलों में हमेशा रहा है और हमेशा रहेगा, लेकिन ये पर्सन जो है अपने प्यार का इजहार नहीं करता है। शायद हो सकता है इनको थ्रोट चक्रा में प्रॉब्लम प्रॉब्लम हो, अपने बात को रखने में इनको दिक्कत आती हो, या फिर ये रखना ही नहीं चाहते हैं, बात बात पर लड़ाई करते हैं, क्योंकि ये सोच रहे हैं कि अगर मैं अपने प्यार को दिखाऊंगा तो फिर मेरा पार्टनर मुझ पर हावी हो जाएगा। इनका नजरिया कुछ ऐसा भी मुझे नजर आ रहा है, या मेरी फैमिली को पता चल जाएगा अगर मैंने अपने प्यार को दिखाया, अपने प्यार का इजहार किया, या मैंने कुछ एक्शन लिया तो मेरी फैमिली को पता चल जाएगा, जिससे फिर से लड़ाई झगड़े होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्योंकि टावर का कार्ड आया है और टावर जो है वो आपके रिलेशनशिप की नींव को हिलाते हुए दिखा रहा है कि आपका रिलेशनशिप जो है इतना स्ट्रांग कभी बना ही नहीं, क्योंकि इसकी नींव हिल जाती है, बार बार नींव हिलती है, बार बार टावर आते हैं आपकी लाइफ में। हो सकता है कि आपके पार्टनर जो है वो स्कॉर्पियो हो, या आपका जो है सन मून साइन स्कॉर्पियो हो सकता है। मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि आपके रिलेशनशिप की जो नींव है वही बहुत ज़्यादा नाजुक है, बहुत कमज़ोर है और उसको स्ट्रॉन्ग करने की भी ज़रूरत है। तो आपके पर्सन इस पर एफर्ट्स नहीं लगा रहे हैं, जिसकी वजह से आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े होती हैं। आपके पर्सन सिर्फ लड़ाई करते हैं, बाकी अपने प्यार का इजहार नहीं करते हैं, सिर्फ और सिर्फ लड़ाई झगड़े रखते हैं, ठीक है, ताकि वो अपनी फैमिली के सामने बहुत अच्छे बन सकें, बहुत खुश रह सकें और अपनी फैमिली को दिखा सकें कि मैं इसको जो है खुशियाँ नहीं दे रहा हूँ। यहाँ पर मुझे सिचुएशन ऐसी नजर आ रही है। वो एक तरफ तो चाहते हैं कि मेरे इस रिलेशनशिप में स्टेबिलिटी आए, स्ट्रॉन्ग इसकी फाउंडेशन बने, सबकी तरह मेरा रिलेशनशिप भी बेटर हो और इस पर मैं काम भी करूं, लेकिन प्यार नहीं दिखाते हैं, ठीक है। तो अपने आप सब कुछ ठीक थोड़ी होगा। अगर आप कोई मकान बना रहे हैं, उसकी नींव को आप अच्छे से मजबूत करेंगे ही नहीं तो उसके ऊपर मकान रुकेगा कब तक, ठीक है। आप चाहते हैं कि मेरे पास बहुत बढ़िया मकान हो, बहुत खुशियां हो उसमें, तो वो मकान तो तब रुकेगा ना जब उसकी नींव मजबूत होगी। जब नींव पर काम नहीं करेंगे तो मकान तो अपने आप ही गिर जाएगा, बनाने से पहले ही गिर जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर सिचुएशन आपके रिलेशनशिप की इस तरह की नजर आ रही है। आपके पर्सन जो है वो खुश रहना चाहते हैं, इस रिलेशनशिप पर, रिलेशनशिप को बेटर करने की कोशिश भी चाहते हैं, लेकिन करते नहीं है, मतलब कोशिश नहीं करते हैं, करना क्या चाहते हैं, ठीक है। वो चाहते हैं कि सबकी तरह मेरा रिलेशनशिप बेटर हो, हमारी लाइफ में खुशियां आएं, लेकिन उसके ऊपर मैं एफर्ट्स ना लगाऊं, बस मैं अपने पार्टनर को बाई हुक बाई क्रुक किसी तरह से भी मैं अपने पास रखूं, ठीक है, अपने चंगुल में रखूं, अपने पास रखूं, बाकी मैं इस पर एफर्ट्स ना लगाऊं, ठीक है। मैं अपनी चवन्नी दवन्नी खर्च ना करूं, अपना प्यार भी ना दिखाऊं, बाकी मेरा रिलेशनशिप बेटर रहे। वो कैसे हो सकता है वो तो उन्हीं को पता है, ठीक है। तो मुझे गाइस आपके पर्सन की कमी नजर आ रही है। यहाँ पर आपका पार्टनर ही जो है इस रिलेशनशिप को बेटर नहीं कर रहा है। आप एफर्ट्स लगाना चाहते हैं और लगा भी रहे हैं। आपकी लाइफ में फाइनेंशियली क्राइसिस है जिसकी वजह से आप काफी टेंशन में हैं और आप दोहराई पर खड़े हैं कि मुझे करना क्या है, क्योंकि हो सकता है आप कुछ काम कर रहे हो उसमें सक्सेस नहीं मिली हो, लेकिन अभी आपके लिए सक्सेस आ रही है। अगर आप एफर्ट्स लगाते हैं तो इसमें काफी सक्सेस आपको मिलती हुई मुझे नजर आ रही है। आप अगर कोई ट्रैवल करना चाहते हैं तो ट्रैवल भी कर सकते हैं, या कोई इंटरनेशनल बिजनेस करना चाहते हैं तो उसमें भी आपको सक्सेस मुझे मिलती हुई नजर आ रही है। हायर स्टडी के लिए आप ट्राई करना चाहते हैं तो वो भी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। अगर आप कोई जो है अपना यूट्यूब पर कोई काम करना चाहते हैं, ठीक है, तो मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि अपना खुद का आप बिजनेस कर सकते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। बिजनेस रिलेटेड जो है आप ट्रैवल भी कर सकते हैं, जॉब से रिलेटेड ट्रैवल भी कर सकते हैं, लेकिन आपको स्टेप आगे लेने की जरूरत है, तभी आपकी खुशियां पूरी होंगी, क्योंकि विश फुलफिलमेंट का कार्ड है, आपकी खुशियां जरूर पूरी होंगी। सूर्य का कार्ड है, सन का कार्ड है, आपको सक्सेस मिलेगी, लेकिन आप उस पर एक्शन नहीं ले पा रहे हैं। ये सोच सोच करके कि इसमें कुछ नहीं होने वाला है, तो आप अपने स्किल्स पर काम करिए। आप किसी से हेल्प ले सकते हैं, किसी से पूछ सकते हैं, अपने आसपास देख सकते हैं कि लोग कैसे काम करते हैं, और उस तरह से जो है आप अगर आप काम करेंगे तो आपको जरूर सक्सेस मिलेगी। लेकिन यहाँ पर आपके पार्टनर बिल्कुल भी इस रिलेशनशिप पर काम नहीं करना चाहते हैं, ठीक है। वो सिर्फ दूर से देखना चाहते हैं कि सबका रिलेशनशिप बेटर चल रहा है, मेरा क्यों नहीं चल रहा है। तो गाइस बिना एफर्ट्स लगाए तो कुछ भी नहीं होगा, ठीक है।
खाना भी अपने आप पेट में नहीं जाता है बन करके, जब तक उसके ऊपर एफर्ट्स नहीं लगाया जाए, उसको तैयार नहीं किया जाए तब तक, ठीक है। ये तो रिलेशनशिप है, तो आपके पार्टनर अपने रिलेशनशिप को खुद खराब कर रहे हैं, आपका इसमें कोई रोल नहीं है। आप इसको जो है अच्छा रखना चाहते हैं, अच्छा करना चाहते हैं, लेकिन जो है ऐसा नहीं हो रहा है, क्योंकि एक एक तरफा जो है इस पर एफर्ट्स लग रहा है। एक तरफा एफर्ट्स से कभी भी रिलेशनशिप बेटर नहीं हो सकता है। दोनों पार्टनर जो है एफर्ट्स लगाएंगे तभी रिलेशनशिप बेटर होता है। यहाँ पर मुझे नहीं नजर आ रहा है कि आपके पर्सन एफर्ट्स लगाएंगे, क्योंकि आपके पर्सन जो है बैठ करके मजे ले रहे हैं और लड़ाइयां कर रहे हैं, ठीक है, और अपने परिवार को दिखा रहे हैं कि मैं तो बहुत अच्छा परिवार बनाना चाहता हूँ, लेकिन मेरा पार्टनर जो है मुझे धोखा दे रहा है, मेरे साथ में लड़ाई करता है, रात दिन लड़ाई करता है, और वो आपको ब्लेम कर रहे हैं, ब्लेम गेम खेल रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर सारा का सारा दोष सिर्फ और सिर्फ आपके पार्टनर का है, ठीक है। एनर्जी रिवर्स भी हो सकती है अगर आप क्रॉस वॉचर हैं तो। चलिए मैं कुछ मैसेज देख लेती हूँ, आपके पर्सन की तरफ से मैसेज देख लेती हूँ। देखिए देखिए आपके हस्बैंड क्या कह रहे हैं कि, यानी कि आपके पार्टनर जो हैं वो ये कह रहे हैं कि मैं माफी चाहता हूं, मैं अभी ये सब कुछ ठीक नहीं कर सकता हूं, यानी कि रिलेशनशिप पर अभी वो वर्क भी नहीं करना चाहते हैं और ठीक भी नहीं करना चाहते हैं। देखिए मैंने जो रीडिंग की थी, कंफर्मेशन आ गया है कि आपके पर्सन उस पर एफर्ट्स नहीं लगाना चाह रहे हैं और नहीं लगा रहे हैं, चुपचाप बैठे देख रहे हैं और ड्रामा कर रहे हैं, ड्रामा क्रिएट कर रहे हैं, और जिससे आपको ब्लेम किया जाता है और परिवार भी आपको ब्लेम कर रहे हैं, आपके पार्टनर भी आपको ब्लेम कर रहे हैं, ठीक है। एफर्ट्स वो खुद नहीं लगा रहे हैं, बाकी आपके ऊपर डाला जा रहा है। लेकिन वो ये भी कह रहे हैं कि जब मैं आपसे दूर जाना चाहता हूं तो मेरा माइंड भी और मेरा Heart भी आपको जो है आपके पास मुझे लाना चाहता है, ठीक है। हम दोबारा से एक होंगे, लेकिन वो होंगे कब? जब वो सपनों से बाहर निकलेंगे, जब वो दूसरों के बहकावे से बाहर निकलेंगे, ठीक है। वो कह रहे हैं कि मैं, मुझे पता है कि मैंने गलत चॉइसेस की हैं अपनी लाइफ में और आपको मैंने प्रायोरिटी पर भी नहीं रखा है और आप मेरी चॉइस कभी रहे भी नहीं है, ऐसा भी वो कह रहे हैं, ठीक है। बाद में आपके बारे में काफी सोचते हैं, जब समस्या खराब हो जाती है, जब बिगाड़ खाता हो जाता है, पूरा बिगड़ जाता है रिलेशनशिप, और ये जल्दी जल्दी होता है आपकी लाइफ में, बहुत ज्यादा टावर आते हैं आपकी लाइफ में बरसात की तरह, ठीक है, बिन मौसम बरसात होती रहती है आपकी लाइफ में टावर की, यानी कि लड़ाई झगड़े हॉट टॉक्स चलती रहती हैं, और उसके बाद में इनको समझ में आता है कि मैं जो है ये गलत कर रहा हूं, ठीक है।
उनको ये समझ में आ रहा है कि मैंने सब कुछ गलत किया है। बार बार ये कार्ड आ रहा है कि ऑनेस्टली वो आपके साथ में सब कुछ ठीक करना चाहते हैं, लेकिन उनको समझ नहीं आ रहा है कि मैं करूं कैसे। ठीक है, तो एफर्ट्स नहीं लगाएंगे तो होगा कैसे। वो ये भी कह रहे हैं कि मैं सब कुछ ठीक भी कर दूं, लेकिन मुझे जो है समझ में नहीं आ रहा है कि क्या चॉइसेस लेनी है, क्या करना है और किस तरह से करना है। प्लीज समझने की कोशिश करो। मैंने सब चीजें बिगाड़ तो दी हैं, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा है कि मुझे किस तरह से एक्शन लेना है, उस पर किस तरह से काम करना है। ठीक है, लेकिन ये पागल बना रहा है, उल्लू बना रहा है, ये आपका पार्टनर जो है आपको बहुत बेवकूफ बना करके यूज कर रहा है। ठीक है, ये सिर्फ ड्रामे हैं, बाकी कुछ नहीं है, क्योंकि ये पर्सन एफर्ट्स लगाना ही नहीं चाहता। ये अपनी फैमिली के अंदर इन्वॉल्व है और अपनी फैमिली को दिखाना चाहता है कि मैं इसके साथ कितना बुरा कर सकता हूँ। ठीक है, ये आपके बारे में सोच नहीं रहा है, सिर्फ आपकी ब्यूटी इसको अट्रैक्ट करती है अपनी तरफ। आपके थॉट्स, आपकी जो है, जो आप लविंग और केयरिंग नेचर के हैं, वो आपको आपकी तरफ इनको अट्रैक्ट करती हैं। ठीक है, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो गाइज मैं आपको बताना चाहूंगी कि अगर आप इसके ऊपर ध्यान ना लगा करके अपने काम पर ध्यान लगाते हैं, अपने बिजनेस या अपनी जॉब पर ध्यान लगाते हैं, तो वो आपके लिए बेटर रहेगा। इस पर्सन से आप थोड़ा सा अपना डिस्टेंस मेंटेन कर लीजिए, बाउंड्री सेट कर लीजिए, वो आपके लिए बहुत बेटर रहेगा। अपने ऊपर काम करिए, क्योंकि ये पर्सन अभी कुछ करने वाला नहीं है और इसके ऊपर अपनी आ, अपना टाइम और अपनी मनी या फिर अपने इमोशंस इन्वेस्ट करने की आपको जरूरत नहीं है, क्योंकि ये पर्सन जो है वो सिर्फ बिगाड़ खाता ही करेगा और कुछ नहीं करेगा। आपकी लाइफ में इसको कुछ करना नहीं है, इसको सब कुछ पता है, क्योंकि किंग की एनर्जी में सब कुछ जानता है कि क्या सही है, क्या गलत है, क्या हम मेरे रिलेशनशिप के लिए बेटर है, क्या मुझे एक्शन लेना चाहिए, क्या नहीं लेना चाहिए। लेकिन सिर्फ सिर्फ ड्रामे करता है, बाकी कुछ नहीं है। इसके लाइफ में सब कुछ, इसको सब कुछ पता है ऑलरेडी। इसकी फैमिली और ये मिलकर के माइंड गेम खेल रहे हैं, आपको ब्लेम कर रहे हैं। ठीक है, तो ये थी गाइस आपकी रीडिंग। आई होप गाइस ये रीडिंग आपसे रेजोनेट हुई। रेजोनेट तो please do like, share and subscribe my channel. Thanks for watching.